आपका कोडिने जोमेट्री के नेक्स्ट कोस्टन है find a relation between x and y, यह points a, b and c are collinear, यह आपके cbse 19 में आ चोगा है, चुड़ा है 19 का problem है, ठीक है, बच्चे सिधा question देखे घवराते हैं, परहले आप एक दोवर question पढ़ोगे, फिर देखोगे कि क्या given है, क्या find out करना है, ठीक है, आप आप से पुझा जरा find relation between x and y, कहीं ने कहीं x और y में relation generate होगा, जिसमें condition दिया हुआ है कि points are collinear, पहली बात जब collinear कह रहा है, collinear कहने का मतलब area 0 है, एक line पे तभी नहीं होगा, sorry, एक line पे तभी होगा, जब उसका area 0 होगा, ठीक है, अगर एक line पे है, तो area 0 है, नही है तो area कुछ नहीं कुछ होगा, ठीक है, coordinate geometry मेरे 3 points given है, तो आपको area का formula पता है, अगर नहीं पता है, तो इसमें भी बच्चे confused होते है, मैं आपको simple way बता रहा हूँ कि आप कैसे formula को learn करे, first, area of triangle, ठीक है, जो भी है a, b, c होगा, 1 by 2, अब ध्यान दो, आप x1, x2, और x3, उसको बच ब्रैकेट लगा तो, plus, ध्यान दो, area of triangle याद करना नहीं है आपको, टेक्निक है, 1 by 2, x1, x2, x3, ठीक है, अब हम एक circle गनाते है, 1, 2, and 3 का, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, अब देखो, हम लोग यहां 1 पे है, 1 पे हैं, 3 है, पे हैं, मतलब 1 और 2, y1 minus y2, ठीक है, यहां का area of triangle होगे, अगर 3 coordinates given है, तो, you can find area of triangle, अब हमारे case में क्या है, देख लो, a, b, c, 3 points given है, यहां से कहला है कि यह को linear तो relation find out करना है, पहले तो, को linear है, तो आप इसका area is zero करते हैं, ठीक है, तो, area of triangle, a, b, c, अब देख लो, क्या होता है, 1 by 2, हमारा x1 क्या है, इस case में, यह है हमारा x1, यह हमारा x1 है, यह हमारा x2 है, यह हमारा x3 है, यह हमारा y1 है, यह हमारा y2 है, और यह हमारा y3 है, ठीक है, x1 ले लू y2-y3 y2 क्या अमार 6 है minus y3 क्या अमार 3 है plus x2 x2 उमारे क्या minus 4 है y3-y1 y3 क्या अमार 3 है ठीक है y3 है y3-y1 y1 क्या अमार 3 है प्लस x3 क्या हमाना माइनस 2 और y1 माइनस y2 y गोर हमारी क्या है y माइनस y2 क्या हमाना 6 यह हमारा 0 है ठीक है देखलो कहीं कोई fault तो नहीं है हमारा x है y2 देखते रागे अब यह half right side में 0 हो तो खतम हो जाएगा यह बना हो जाएगा x 6 माइनस 3 प्लस माइनस 4 3 माइनस y प्लस माइनस 2 calculation के ध्यान रखेंगे y माइनस 6 प्लस 0 simplify गो यह 3 हो जाएगा 3x माइनस 12 प्लस 4y ठीक है माइनस 4 और y से multiply करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा माइनस 2y प्लस 12 इकोज 0 कोई डॉल्फ नहीं 3x जो light term उसको simplify करो यह तो हमारे cancel हो जाएगा ठीक है और यह आपका 4y माइनस 2y यह आपको हो गया 2y ठीक है हो गया आप से पूछा ही यह जाएगा कि find the relation between x and y this is the relation between x and y यही तो x और y में relation है ठीक है फिर से मैं repeat करता है इस problem को पहले बात तो area of triangle का formula याद रखना simple है आप इसों simple वे में याद रख सकते हो मैंने technique पता है half रोग है x1, x2, x3 ठीक है 1 से 2 and 3 y2 minus y3 जो bracket में है वो हमारा y containing term है x2 है x2 क्यों हो जाएगा यह है आपका x2 फिर 2 के बाद 3 और 1 y3 minus y1 फिर सकार बाद x3 है 3 के बाद 1 और 2 ठीक है अब formula हो गया तो फिर simple है यह आपका x1 y1 है यह x2 y2 है और x3 y3 है अब सीड़ा इसमें value plug कर दो ठीक है value plug करने के बाद क्या और यह half right side में खतम ठीक है अब देखो यह x6 minus 3 minus 4 3 minus y जो भी हमने simplify कर दी और यह आपका relation आ गिया है कोई doubt ठीक है अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप like कर जिए subscribe किजिए ठीक है और कोई भी doubt हो तो आप इसमें comment box में लिखिए